आज मैं फिर से आई हूँ आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर के, शादी पार्टियों वाली jimikand की रेसिपी लेकर के आई हूँ। एकदम मसालेदार सब्जी है और इसका स्वाद ऐसा कि आप एक बार खाएंगे ना तो भूल नहीं पाएंगे, इतनी टेस्टी बनती है। एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं।
Hello my YouTube family, it's me Arpita and welcome back to my channel Impressive Arpita's Art.
तो यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ रखी हैं जिसमें है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, प्याज और टमाटर। इससे हम मसाला बेस बनाएंगे। तो सब चीज़ों को अच्छे तरीके से सफाई करके एक बाउल में मैंने पानी ले लिया है, उसमें हर चीज़ को डालते जाएंगे सफाई करके। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि टमाटर आपको देसी टमाटर लेना है, हाइब्रिड वाले टमाटर का यूज़ मत कीजिएगा। ऑल में खट्टा बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो ऑल से खुजली भी हो सकती है मुंह के अंदर, गले में, तो इस बात का ध्यान रखें। तो आप इस तरीके से सब्जी बनाइएगा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो सबसे पहले हम टमाटर को पीस करके रख लेंगे। ग्राइंडिंग जार में सबसे पहले हम देसी टमाटर कट करके डाल देंगे, चार टमाटर हैं, और इसे एक फाइन पेस्ट में हम पीस लेंगे। तो देखिए टमाटर का पेस्ट रेडी हो चुका है, इसे एक कटोरे में निकाल करके अलग रख देते हैं। अब मैंने फिर से वही जार ले लिया है और उसमें बाकी की चीज़ों को काट करके डाल देंगे, प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, और उसका भी हम फाइन पेस्ट बना करके रख लेंगे। तो देखिए सारी चीज़ों को मैंने इसमें डाल दिया है और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेते हैं। तो फाइन पेस्ट बन गया, इसे अलग रख देते हैं। यहाँ पर मैंने आधा किलो सूरन लिया है। सूरन काटने से पहले हाथों में तेल ज़रूर लगा लें। सूरन का साइज़ काफ़ी बड़ा है, इसलिए पहले हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरीके से कट कर लेंगे। और ये कटने में ना बहुत मुसीबत वाला काम है, तो ध्यान से करें। अब एक छोटा पीस लेंगे और उसे अच्छे तरीके से हम छील लेंगे। छीलने में कोई भी कंजूसी ना करें, ध्यान से छीलें, क्योंकि अगर छिलका रह जाता है गलती से भी ना, सारी मेहनत बेकार हो जाएगी, सब्जी का टेस्ट बहुत ख़राब हो जाएगा और पूरा मिट्टी आ जाएगा, क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है। अच्छे तरीके से छीलने के बाद इसे हम चौकोर पीस में कट करेंगे और एक बाउल में पानी ज़रूर रखिएगा, उसी में कट करके ऐसे डाल दीजिएगा। तो देखिए jimikand यहाँ पर कट कर रेडी हो गई है। अब हम ले लेते हैं प्याज। आपको प्याज की क्वांटिटी यहाँ पर ज़्यादा लग रही होगी, तो इस रेसिपी में प्याज ज़्यादा पड़ता है तभी वो टेस्ट टेक्सचर सब कुछ आता है। तो प्याज को हम बारीक बारीक इस तरीके से कट करके अलग रख देंगे। यहाँ पर मैं सब्जी में डालने के लिए आलू ले रही हूँ, जिसे मैं इस तरीके से काट लूँगी, ओल से थोड़ा बड़ा। तो चलिए बनाते हैं अब सब्जी। गैस को ऑन कर लेते हैं, इस पर रख देते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में हम पानी डालेंगे, क्योंकि हमें तीन मिनट के लिए ऑल को ब्लांच करना है। तो पानी को ढक दें, पानी में उबाल आने दें। ऑयल के साथ साथ इसमें एक छोटी चम्मच नमक भी जाएगा। जब मैं डाल रही थी तो मुझे नहीं पता था और कैमरा ऑफ था। डाल करके इसे ढक दे और तीन मिनट तक इसमें बॉईल आने दे। तो देखिए तीन मिनट हो गए हैं, ब्लांच हो चुका है। गैस को ऑफ कर दीजिए और सारे ओल को हम निकाल लेंगे एक छन्नी पे।
देखिए इस तरीके से सारे ऑयल को हमने निकाल लिया है। अब ऑयल को हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, तब आगे का प्रोसेस करेंगे। इस पानी को फेंक देना है और कढ़ाई को मैंने फिर से धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल ही ले इस सब्जी को बनाने के लिए, और इसे हम अच्छे तरीके से गर्म होने देते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें हम ऑयल डाल देंगे सारे। अब देखिए यहाँ पर ज़रूरी बात है कि ऑयल को हमें अच्छे से डीप फ्राई करना है, मतलब कि इसे अच्छा ऊपर में एक लेयर आ जाएगा, क्रस्ट आ जाएगा, तब तक हमें इसे अच्छे से चलाते हुए फ्राई करना है। इस प्रोसेस में आपको सात से आठ मिनट लग जाएंगे। देखिए इस तरीके का एकदम बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी इस तरीके से फ्राई करने पर। तो ये हो गया है फ्राई। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। इसे हल्का गोल्डन होने तक फ्राई आपको करना है। सूरन को फ्राई करके एक ड्राई बाउल में निकालें। देखिए कितने अच्छे से फ्राई होने के बाद ये दिख रहा है। इसे रख देते हैं अलग। अब इसी ऑयल में मैं ऐड कर दूंगी जो हमने आलू काटा था उसे, और इसे भी हमें अच्छे तरीके से फ्राई करना है जिस तरीके से हमने ऑयल को फ्राई किया है। इसे भी तीन से चार मिनट लग जाएंगे। फुल फ्लेम पे आपको करना है आलू और ऑयल दोनों को फ्राई। अब मैं इसे अच्छा कलर के लिए हल्दी और थोड़ी सी इसमें नमक ऐड कर रही हूँ ताकि आलू अंदर से फीका ना लगे, और इसे अब हम फ्राई कर लेंगे। चार मिनट हो गए, आलू अच्छे से फ्राई हो गया है। जिसमें मैंने सूरन तल के रखा है उसी बाउल में आलू को भी हम निकाल लेंगे। और देखिए आलू मैंने सारा निकाल लिया है। अब इसमें तेल ना बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है तो तेल को भी मैं कम कर लूँगी। तेल को हमें बस कढ़ाई में चार बड़ी चम्मच छोड़ना है, उसी में हम सारी सब्जियां बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं डाल देती हूँ तेज़पत्ता, जीरा, इसे अच्छे तरीके से तड़कने दें। फिर डाल देंगे इसमें हम प्याज। प्याज को हमें गुलाबी होने तक फ्राई करना है, ना ही इसे लाल करना है और ब्राउन तो बिल्कुल भी नहीं करना है। बहुत लोग ऐसा सोचते हैं कि प्याज को ज़्यादा भूनेंगे तो ज़्यादा टेस्ट होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जिस रेसिपी में जैसा प्याज जाता है वैसे ही होना चाहिए। तो प्याज हमारी भून गई है। देखिए हमें इस तरीके से प्याज को भून लेना है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ तीन हरी मिर्चें। यहाँ पर हरी मिर्च काफ़ी लंबी लंबी आ रही है तो मैंने तीन ऐड किया है, तो आप अपने अकॉर्डिंग हरी मिर्च ऐड करें। हरी मिर्च को थोड़ी सी हम भून लेंगे प्याज के साथ। अब हम इसमें पेस्ट डाल देंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और प्याज वाली। इस पेस्ट को डाल करके इसे दो से तीन मिनट तक हम इसे भूनेंगे। अच्छी तरीके से भूनना है जब तक इससे ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो देखिए इसे हमने दो से तीन मिनट के लिए भून लिया है। मसाला अच्छे से रेडी हो गया है। तो देखिए इस तरीके से आपको भी भून लेना है। और स्टील की कढ़ाई है इसलिए थोड़ी चिपक रही है। सूखे मसाले अब हम डालेंगे। स्क्रीन में आपको सारी क्वांटिटी दिख रही है तो उसी हिसाब से डाल रही हूँ। हल्दी है, जीरा है, धनिया है, काली मिर्च है, लाल मिर्च है, मीट मसाला है, सब्जी मसाला है, नमक है स्वाद के अनुसार। मसाले डालते समय गैस को स्लो रखें और सभी मसाले को डाल करके इसे अच्छे तरीके से मिला दें। लेकिन मसाला चिपकने की वजह से इसमें तीन से चार बड़ी चम्मच हम इसमें पानी ऐड कर रहे हैं।
आप अगर लोहे की कढ़ाई में बना रहे हैं या किसी और कढ़ाई में तो वो नहीं चिपकेगी। तो इस तरीके से हमें मसाले को भून लेना है दो से तीन मिनट के लिए। देखिए मसाला अच्छे तरीके से भून गया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटो पेस्ट। टोमेटो पेस्ट डाल करके अब हम इसे अच्छे तरीके से भूनना है। ये भूनने वाली जो प्रोसेस है ना, कम से कम तीन से चार बार आपको बीच बीच में करना पड़ेगा, तभी हमें वो स्वाद मिलेगा जो हम शादी पार्टियों में खाते हैं। तो टमाटर डाल के इसे अब हम ढक देंगे ऑयल सेपरेट होने तक। तो देखिए चार मिनट हो चुके हैं, अच्छे से टमाटर भी पक गया है, सब्जी अच्छे से पक गया, देखिए ऑयल भी दिख रहा है। तो अब हम इसे एक बार मिक्स कर देते हैं अच्छे तरीके से मसाले को। और खुशबू तो इतनी अच्छी, इतनी लाजवाब खुशबू आ रही है, आप बिना बनाए समझ नहीं पाओगे। तो मसाला भुन गया है, अब हम इसमें डाल देते हैं ऑयल और आलू जो फ्राई करके रखे थे, और इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। मतलब आलू और ऑयल पे ना मसाले की कोटिंग आ जानी चाहिए, इस तरीके से हमें इसे मिक्स कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से, और ये अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। अब हम इसे ना ढक देंगे सिर्फ एक मिनट के लिए, ताकि अच्छी सी खुशबू ऑयल और आलू में आ जाए। एक मिनट हो गए हैं। कढ़ाई को हम दूसरी तरफ कर देते हैं और इस पर हम कुकर रख करके सारी सब्जियों को हम इसमें पलट लेंगे, क्योंकि अभी हमें कुकर में इसे पकाना है। तो सारी सब्जियों को हमने इसमें डाल दिया। कढ़ाई में काफ़ी मसाला लगा हुआ है, तो उसमें हम आधा गिलास के करीब पानी डाल देंगे और सारे मसाले को ना पानी में हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और हम इसे डाल देंगे सब्जी में। ये बिल्कुल भी नहीं फेंकना है इस मसाले को, इसी में सारा टेस्ट रहता है। और अब मैं इसमें ग्रेवी कर रही हूँ, मैं इसमें दो गिलास, पौने दो गिलास पानी डाल रही हूँ। आप ग्रेवी अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। इसमें बॉयल आने का वेट कीजिए। देखिए बॉयल आ गया। अब हम ढक्कन लगा करके इसमें हमें सिर्फ एक सीटी, सिर्फ एक विसल बजाना है। देखिए अच्छे तरीके से ठंडा हो गया, एक सीटी आ गई है। इसे खोल के चेक कर लेते हैं हम। इससे इतनी लाजवाब गजब की खुशबू आ रही है ना, और आप कलर देखिए इसका, बहुत ही टेस्टी सब्जी बन करके आती है। मतलब शादी पार्टियों में जो खाते हैं ना, उससे भी ज़्यादा टेस्टी सब्जी बन के आती है। अब हम आलू और ऑल दोनों को चेक कर लेंगे। तो देखिए ये अच्छे तरीके से पक चुके हैं। ऐसे पकाने से सब कुछ परफेक्ट पकता है, अच्छे से एकदम बनता है। तो देखिए ये बन गया है। अब हम इसमें लास्ट में गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाला की सब्जी है, अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए। और चलिए अब हम इसे करते हैं डिश आउट। तो मुझे नहीं लगता कि मुझे आपको कुछ बताने की ज़रूरत है इस सब्जी को देखने के बाद। और ये स्वाद में तो इतनी लाजवाब आती है ना, मैं तो इसे राइस के साथ खाऊंगी। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनती है, बहुत लाजवाब बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.